Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Indian Polity के Current Affairs के रिवीजन का ये हमारा सातवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम मार्च महीने के Indian Polity के Current Affairs को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का first important article contempt of court के बारे में है। सिरसिला, जो कि तेलंगाना का एक डिस्ट्रिक्ट है, वहां के कलेक्टर और उनके दो सबॉर्डिनेट्स को अभी तीन महीने जेल की सजा सुनाई गई है तेलंगाना हाई कोर्ट के द्वारा। उनके ऊपर Contempt Of Court का आरोप लगा था जो साबित हुआ। एक्चुअली में आपने कालेश्वरम इरिगेशन प्रोजेक्ट का नाम सुना होगा। उसके तहत कई सारे किस, उसके तहत एक रिजर्वायर बन रहा था जिसमें कई सारे किसानों के घर डूब गए। कोर्ट ने आदेश दिया था कि उनको कॉम्पनसेशन दिया जाए, लेकिन उन्हें कॉम्पनसेशन मिला नहीं, तो उन्होंने कोर्ट में प्ली करी, जिसके बाद कलेक्टर और उनके सबॉर्डिनेट्स को तलब किया गया कि आप बताइए ऐसा क्यों हुआ। तो उन्होंने कोर्ट को गुमराह करने की कोशिश की कि इनके घर डूबे ही नहीं है, जबकि ये साबित हो जाता है कि उन किसानों के घर डूब गए थे। ऐसी कंडीशन में उन्हें कोर्ट को गुमराह करने के साथ साथ कोर्ट का आदेश ना मानने के तहत Contempt Of Court के चार्जेस में ये सजा सुनाई गई। Contempt Of Court के बारे में बात करें तो Contempt Of Court Act 1971 दो तरीके के Contempt Of Court की बात करता है। पहला सिविल कंटेम्प्ट। सिविल कंटेम्प्ट का मतलब यह है कि कोर्ट के किसी judgement, decree, direction, order, writ या फिर किसी, किसी भी अदर प्रोसेस को जानबूझकर डिसोबे करना, ना मानना, विलफुली ब्रीच करना। क्रिमिनल कंटेम्प्ट का मतलब यह होता है कि कोई ऐसा डॉक्यूमेंट पब्लिश करना जो कि कोर्ट की अथॉरिटी को लोअर करता हो, या जुडिशियल प्रोसीडिंग में इंटरवीन करना, जस्टिस का जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसे ऑब्स्ट्रक्ट करना, रोकना, इन सभी केसेस में क्रिमिनल कंटेम्प्ट लगता है। इन जनरल अगर क्रिमिनल कंटेम्प्ट केस लगाना है तो अटॉर्नी जनरल की प्रायर परमिशन रिक्वायर्ड होती है। हालांकि प्रशांत भूषण केस में कोर्ट ने यह क्लियर किया था कि आर्टिकल 129 के तहत वो सुओ मोटो कॉग्निजेंस ले सकते हैं, यानी कि स्वतः संज्ञान ले सकते हैं। सिविल कंटेम्प्ट में इस प्रकार की किसी प्रायर परमिशन की रिक्वायरमेंट नहीं होती। 2006 में कुछ अमेंडमेंट किए गए Contempt Of Court Act में, जिसमें कुछ सहूलियतें दी गई कि अगर कोई व्यक्ति ट्रुथ को डिफेंड कर रहा है, गुड फेथ में काम कर रहा है, कोई इंफॉर्मेशन जो पब्लिक डोमेन में जुडिशरी के बारे में रिक्वायर्ड है वो पहुंचा रहा है, और वो इसे एज ए डिफेंस, अगर कोई आरोप लगाता है Contempt Of Court का और वो इसे एज ए डिफेंस इस्तेमाल करते हैं तो वो कंसिडरेबल होगा। एट द सेम टाइम अगर कोई जुडिशरी की एडमिनिस्ट्रेटिव इनकैपेसिटी की बात करता है तो वो कर सकता है, लाइक केसेस बहुत ज़्यादा पेंडिंग है, प्रोसेस काफ़ी धीमा है, ये सारी बातें कोर्ट के बारे में की जा सकती हैं। इसे Contempt Of Court के दायरे में नहीं रखा जाएगा, ऐसा 2006 के अमेंडमेंट में कहा गया। तो पनिशमेंट केवल उस कंडीशन में दी जाएगी जब कोई बहुत अधिक स्तर पर इंटरफेयर करे या इंटरफेयर करने का इरादा रखता हो कोर्स ऑफ जस्टिस में। एक बात मैं आपको और बताना चाहूंगा जो यहाँ पर मेंशन नहीं है, Contempt Of Court के चार्जेस में सजा सुनाने का प्रावधान केवल सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के पास ही है, सबॉर्डिनेट कोर्ट के पास ये अधिकार नहीं होता है। तो क्या आप सबॉर्डिनेट कोर्ट की बात मानने से इनकार सक, कर सकते हैं? ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर आप किसी सबॉर्डिनेट कोर्ट की बात को मानने से इनकार करते हैं तो उस संबंध में Contempt Of Court के लिए सजा रिस्पेक्टिव हाई कोर्ट ही देगा।
सजा 6 महीने तक की जेल हो सकती है, 2000 तक का जुर्माना हो सकता है या दोनों हो सकता है। Contempt Of Court को हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइन नहीं किया गया है, रादर इसके डेफिनेशन के लिए Contempt Of Court Act 1971 लाया गया था। कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 129 सुप्रीम कोर्ट के लिए, जबकि आर्टिकल 215 हाई कोर्ट के लिए Contempt Of Court के प्रावधान करता है। ये सारी बातें Contempt Of Court के बारे में। Next article Unlawful Activities Prevention Act यानी कि यूएपीए के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट के रूप में मामला 2001 के दिसंबर का है। गुजरात में एक मीटिंग को ऑर्गेनाइज किया गया था। पुलिस ने छापेमारी की और 127 लोगों को गिरफ्तार किया। आरोप लगाया गया कि इस मीटिंग में शामिल लोग एक बैन किए जा चुके आतंकवादी संगठन Students Islamic Movement of India से जुड़े हुए हैं। उसके बाद उनके ऊपर केस चलाया गया। केस लगभग 20 सालों से चल रहा था। इन बिटवीन 5 लोगों की मौत भी हो गई और अभी हाल ही में गुजरात के एक लोकल कोर्ट ने इनके ऊपर लगाए गए आरोपों को खारिज करते हुए 122 लोगों को बरी कर दिया। अब यहां पर सवाल यह है कि ये 20 साल तक जेल में रहे हैं। बात करते हैं यूएपीए के बारे में। ये एक एंटी टेरर लेजिस्लेशन है जिसमें किसी इंडिविजुअल या आउटफिट को टेररिस्ट डिक्लेयर किया जा सकता है। उद्देश्य ये है कि इंडिया में जो टेरर ऑर्गेनाइजेशंस हैं या फिर इंडिविजुअल्स हैं या अनलॉफुल एक्टिविटीज हैं, उनके खिलाफ गवर्नमेंट की जो लड़ाई है वो और मजबूत हो सके, इसी उद्देश्य से इस कानून को लाया गया है। इसे देखिए फॉर द फर्स्ट टाइम 1967 में तैयार किया गया था ताकि भारत में जो अलगाववादी संगठन है उन्हें रोका जा सके। इसे जो उसके बाद कुछ कानून आए जैसे कि TADA, Terrorist and Disruptive Activities Prevention Act, जो कि अभी खत्म हो चुका है, और POTA, Prevention of Terrorism Act, इनका पूर्ववर्ती भी माना जाता है। कोई भी इंडियन या फिर फॉरेन नेशनल अगर यूएपीए के अंतर्गत है तो उसे पनिश किया जाएगा इरिस्पेक्टिव कि उसने क्राइम कहां किया। मैक्सिमम पनिशमेंट के तौर पे मौत की सजा और आजीवन कारावास की सजा का प्रावधान किया गया है। यूएपीए के तहत जो इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज होती हैं उन्हें महज 180 दिनों के भीतर अपनी चार्जशीट दाखिल करनी होती है। एक्सेप्शनल केसेस में उन्हें कुछ और समय दिया जा सकता है अगर कोर्ट से अनुमति मिल जाए तो। इसमें 2019 में अमेंडमेंट भी किया गया, जिसके बाद Director General of National Investigation Agency यानी कि जो एनआईए के डायरेक्टर जनरल होते हैं उन्हें अनुमति दे दी गई कि वो किसी भी ऐसे इंडिविजुअल की प्रॉपर्टी को सीज कर सकते हैं जो यूएपीए के आरोपों में हो, जो भी प्रावधान है उसके आरोपों में आता हो। एक्ट ने एनआईए के जो ऑफिसर्स हैं, जो इंस्पेक्टर या उसके ऊपर की रैंक हो, रैंक के हो, उन्हें भी इन्वेस्टिगेशन की अथॉरिटी दी। बाकी जो डीएसपी और एसीपी हैं वो तो इन्वेस्टिगेशन कर ही सकते हैं।
इसके पहले तक, इस अमेंडमेंट के पहले तक केवल ऑर्गेनाइजेशन को ही यूएपीए के तहत आतंकवादी संगठन डिक्लेयर किया जा सकता था, लेकिन इस अमेंडमेंट के बाद किसी इंडिविजुअल को भी टेररिस्ट डिक्लेयर किया जा सकता है।
Next article Inner-Line Permit के बारे में है, यानी कि ILP के बारे में है। अभी हाल ही में उत्तराखंड की सरकार ने यह कहा कि जो Inner-Line Permit है वो नीति वैली और नेलांग वैली से हटा लिया जाए, ताकि वहां पर जो बॉर्डर एरियाज हैं वहां अच्छा डेवलपमेंट किया जा सके। अब समझने वाली बात यह है कि औपचारिक रूप से जो Inner-Line Permit है वो केवल चार राज्यों में है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम और मणिपुर। तो फिर बात उत्तराखंड की क्यों हो रही है? उत्तराखंड के बारे में बात करेंगे, उसके पहले Inner-Line Permit होता क्या है। देखिए, कॉलोनियल एरा का कॉन्सेप्ट है, जहां पर अगर ट्राइबल पॉपुलेशन है किसी हिल एरिया में, तो प्लेन में रहने वाले लोग वहां पर जाकर ठहर नहीं सकते, वहां की लैंड नहीं खरीद सकते, वहां पर बिजनेस नहीं कर सकते, ताकि वहां का जो ओरिजिनल एक ट्रेड है, जो कल्चर है, वो अच्छी तरीके से प्रिजर्व रहे। खैर, ये तो आपका कॉन्सेप्ट है। अंग्रेजों का ये था कि वहां पर केवल वही बिजनेस करें और बाहर के कोई अन्य व्यक्ति आकर वहां पर बिजनेस ना करें। इसके लिए Bengal eastern frontier regulation act आया था 1873 में। अंग्रेजों ने अपने हितों को साधने के लिए ILP का कॉन्सेप्ट लाया था। ILP का मतलब ये था कि अगर आपको उस एरिया में जाना है तो आपको एक डॉक्यूमेंट अवेल करना होगा जिस पर लिखा होगा कि आप इस एरिया में इतने समय के लिए जा रहे हैं और जितना समय स्पेसिफाई किया गया है उससे अधिक समय तक आप उस एरिया में रिसाइड नहीं करेंगे या उस राज्य में रुकेंगे नहीं। वैसे तो चार राज्यों में ये ILP सिस्टम चलता है, लेकिन उत्तराखंड में जो चाइना का बॉर्डर है वहां के कुछ एरियाज ILP के एम्बिट में रखे गए हैं और अभी बात चल रही है कि इन एरियाज को हटा दिया जाए। तो इन राज्यों के अलावा कुछ स्पेसिफिक एरियाज कुछ अन्य राज्यों में हो सकते हैं जो ILP के एम्बिट में अनौपचारिक रूप से आते हों। तो कैसे आते हैं उसका भी हम डिटेल समझ लेंगे। तो ब्रिटिशर्स ने यह कहा था कि कोई भी आउटसाइडर, ब्रिटिश सब्जेक्ट या फिर फॉरेन सिटीजन ऐसे एरियाज में एंटर नहीं कर सकता, उन्हें इनर लाइन की आवश्यकता पड़ेगी। इंडिपेंडेंस के बाद जो ब्रिटिश सब्जेक्ट टर्म था उसे रिप्लेस कर दिया गया सिटीजन ऑफ इंडिया के साथ। अब बाहरी लोग वहां पर जाकर सेटल नहीं हो सकते, अधिक समय तक रुक नहीं सकते। इससे हम इंडिजिनियस ट्राइबल पॉपुलेशन को प्रोटेक्ट कर पाते हैं। बात करते हैं नेलांग वैली के बारे में, जहां पर बात की जा रही है कि हाँ, यहां से हटाया जाए Inner-Line Permit को। इना, जो नेलांग वैली है वो उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा आपको उत्तराखंड के। ये देखिए इंडिया का मैप है, यहां पर है उत्तराखंड, उत्तराखंड में ये है उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट। तो ये तो लोकेशन हो गई। यहां पर जो डोमेस्टिक टूरिस्ट हैं वो केवल दिन में ही जा सकते हैं। आईटीबीपी और आर्मी डिप्लॉयड रहती है, जो दो गांव हैं नेलांग वैली के, नेलोंग और जेदोंग, चूंकि बॉर्डर एरिया है इसलिए रात में वो रुक नहीं सकते, उन्हें वापस आना होगा। फॉरेन टूरिस्ट को तो इस एरिया में जाने की अनुमति ही नहीं है और जो डोमेस्टिक टूरिस्ट हैं वो केवल ILP के साथ ही वहां पर एंटर कर सकते हैं। एक दिन में केवल 24 लोग ही इस रीजन को विजिट कर सकते हैं, जिन्हें रात में रुकने की अनुमति नहीं होती। तो आपने देखा कि यहां पर किस प्रकार का रिस्ट्रिक्टेड प्रावधान है ILP का। बात करते हैं नीति वैली की, ये आपको चमोली डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा। देखिए ये, ये चमोली डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, यहां पर नीति वैली आपको मिलेगा।
ये लास्ट पॉपुलेटेड विलेज है चाइना बॉर्डर पे। फॉरेन टूरिस्ट यहाँ जा तो सकते हैं, लेकिन उन्हें भी Inner-Line Permit लेना होगा। सिंगल डे विजिट ही अलाउड होती है, रात में तो रुक ही नहीं सकते, बिल्कुल प्रोहिबिटेड होता है। जो डोमेस्टिक टूरिस्ट हैं वो साल के किसी भी समय इन गांवों को विजिट कर सकते हैं, लेकिन उन्हें आइडेंटिटी प्रूफ दिखाना होता है। तो ये सारी बातें Inner-Line Permit के बारे में। आर्टिकल स्टेट इलेक्शन कमीशन के बारे में है। अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जजमेंट दिया, जिसमें उन्होंने कहा कि राज्यों में जो स्टेट इलेक्शन कमिश्नर्स अपॉइंट किए जा रहे हैं वो एक इंडिपेंडेंट पर्सन होने चाहिए, वो कोई ब्यूरोक्रेट नहीं हो सकते जिन्होंने कोई गवर्नमेंट ऑफिस होल्ड की हो, क्योंकि वहां पर बायसनेस के चांसेस होते हैं। इलेक्शन कमीशन की इंडिपेंडेंस को किसी भी कंडीशन में कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जाना चाहिए। हालांकि ये स्पेसिफाई अभी तक नहीं किया गया है कि अगर वो इंडिपेंडेंट पर्सन होंगे तो उनकी क्वालिफिकेशन क्या होगी। मे बी वो रिटायर्ड जज हों या फिर लॉ के कोई एक्सपर्ट हों, ऐसा कुछ हो सकता है। बात करते हैं स्टेट इलेक्शन कमीशन के बारे में। ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है, मतलब कि हमारे संविधान में इसका जिक्र है। तो कहाँ है? दो आर्टिकल्स को एक साथ पढ़ा जाना चाहिए इस लिहाज से, आर्टिकल 243 के एंड आर्टिकल 243 ZA। आर्टिकल 243 के पंचायतों के बारे में बात करता है, जबकि आर्टिकल 243 ZA म्युनिसिपैलिटीज के बारे में बात करता है। पर्पस क्या है इस बॉडी का? देखिए, पर्पस ये है कि जो भी इलेक्शंस लोकल लेवल पे होते हैं पंचायतों के लिए या फिर म्युनिसिपैलिटीज के लिए, उनको सुपरिंटेंडेंट करना, डायरेक्शन देना और इलेक्टोरल रोल तैयार करना, मतलब कौन से लोग होंगे जो उसके लिए मतदान करेंगे। कॉम्पोजिशन की बात करें तो ये एक बहुत ही बड़ी बॉडी है। इतनी बड़ी बॉडी है कि इसमें केवल एक ही मेंबर होते हैं। सिंगल मेंबर कमीशन है ये, जिसमें स्टेट इलेक्शन कमिश्नर ही होते हैं। हालांकि देखिए, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन एक इंडिविजुअल से वर्क नहीं करता, बहुत सारे अन्य एम्प्लॉयज डेफिनेटली होंगे जो पूरे कामकाज को संभालते होंगे। हालांकि कमीशन सिंगल मेंबर ही है। अपॉइंटमेंट की बात करें तो इनका अपॉइंटमेंट रेस्पेक्टिव गवर्नर के द्वारा किया जाता है जो उस राज्य के होते हैं। अधिकार जैसे नेशनल लेवल पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के होते हैं, बिल्कुल वैसे ही इनके भी होते हैं। और इनको इनके पद से रिमूव करने का प्रोसीजर बिल्कुल वही है जैसे किसी हाई कोर्ट के जज को रिमूव किया जाता है, मतलब इतना आसान प्रोसीजर नहीं है। ये सारी बातें स्टेट इलेक्शन कमीशन के बारे में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल Dandi March के बारे में है। 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी जी ने Dandi March को लॉन्च किया था, जिसके बाद भारत में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत हो गई थी। उसी घटना को कॉमेमोरेट करते हुए, यानी कि याद करते हुए, हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने अभी हाल ही में Dandi March को लॉन्च किया। वैसा ही एक सिमिलर इवेंट है।
बात करते हैं Dandi March के बारे में। ये 24 दिनों का एक मार्च था जो ट्वेल्थ ऑफ मार्च को स्टार्ट हुआ था और फिफ्थ ऑफ अप्रैल 1930 तक चला। It was a kind of tax resistance campaign, tax नहीं देने का कैंपेन था। किस चीज का टैक्स नहीं देने का कैंपेन था? यहां पर अंग्रेजों की साल्ट मोनोपोली को ब्रीच करने का प्लान था, जो अंग्रेज नमक के ऊपर कर लगाते थे, साल्ट टैक्स। इसके बैकड्रॉप में जो मूवमेंट स्टार्ट हुआ वो गांधी जी के नॉन वायलेंस और सत्याग्रह के प्रिंसिपल पर बेस्ड था, that was civil disobedience movement, यानी कि सविनय अवज्ञा आंदोलन। गांधी जी ने Dandi March क्यों लॉन्च किया? देखिए, 1882 में अंग्रेज साल्ट एक्ट लेकर आए, नमक कानून, जिसके तहत अंग्रेजों ने साल्ट की मैन्युफैक्चरिंग और उसकी सेल दोनों पर ही ब्रिटिश मोनोपोली को इंश्योर कर दिया। केवल अंग्रेज ही नमक बनाएंगे और वही बेचेंगे, जबकि नमक तो इंडिया के कोस्ट पर फ्रीली अवेलेबल था, लेकिन फिर भी इंडियंस को फोर्स किया गया कि वो कोलोनाइजर्स से ही नमक खरीदें। इसलिए गांधी जी ने डिसाइड किया कि हम सिविल डिसोबीडियंस की शुरुआत इस नमक के साथ ही करेंगे। देखिए, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का जो एजेंडा था वो बहुत वाइड था। अल्टीमेट एम तो भारत को आजाद करवाना था, लेकिन गांधी जी ने जो इशू चुना दैट वाज साल्ट, क्योंकि साल्ट हर व्यक्ति से जुड़ा है, चाहे वो किसी भी कास्ट से बिलोंग करता हो, किसी भी कम्युनिटी से बिलोंग करता हो, रिलीजन से बिलोंग करता हो, किसी भी वर्ग से बिलोंग करता हो, नमक सभी इस्तेमाल करते हैं। गांधी जी ने नमक को एक इमोशनल इशू बना दिया। उन्होंने ये कहा कि अंग्रेज इतने ज़्यादा एक्सप्लॉइटेटिव हैं कि उन्होंने साल्ट तक को टैक्स कर रखा है, क्योंकि जो गरीब व्यक्ति है, जो असहाय है, वो किसी और चीज़ पे टैक्स दे ही नहीं सकता, लेकिन नमक तो वो खाता है। वो हर एक व्यक्ति से टैक्स वसूलना चाहते हैं, उसके पास कुछ हो या ना हो। दैट्स वाई उन्होंने साल्ट को टैक्स कर रखा है। इस मुद्दे को उन्होंने इतना हाइप किया कि एक नेशनल इशू बन गया। Dandi March के बाद हुआ क्या? देखिए, 12 मार्च 1930 को, मतलब इस पूरे मार्च में क्या हुआ, गांधी जी ने साबरमती आश्रम से 78 फॉलोअर्स के साथ इस मार्च को स्टार्ट किया। ये मार्च 241 माइल का होना था, जो कि गुजरात के दांडी नामक स्थान तक जाना था, अरेबियन सी के बिल्कुल किनारे। गांधी जी ने वहां पर पहुंचकर अपनी मुट्ठी में सिंबॉलिक तौर पर नमक उठाकर साल्ट लॉ को ब्रीच कर दिया। वैसे तो ये सिंबॉलिक था, लेकिन नेशनल लेवल पे इसे काफी ज्यादा कवरेज मिला और उसके बाद जगह जगह पे साल्ट लॉ को ब्रीच किया जाने लगा। लेटर ऑन धरसाना में साल्ट वर्क, जहां पर नमक तैयार किया जाता था, वहां पर प्लान हुआ कि उस काम को बंद करवाया जाएगा। इस धरसाना प्रोटेस्ट के पहले ही गांधी जी को अरेस्ट कर लिया गया। इस पूरे मूवमेंट को लीड किया सरोजनी नायडू जी ने। इस पूरे इवेंट का एक अमेरिकन जर्नलिस्ट वेब मिलर प्रत्यक्षदर्शी था, जिन्होंने लिखा था कि बहुत ही मैसिव प्रोटेस्ट था जिसमें अंग्रेज लाठीचार्ज करते थे। मतलब सभी लोग प्रोटेस्टर्स इस तरफ खड़े रहते थे, अंग्रेज यहाँ पर लाठीचार्ज करने के लिए तैयार रहते थे। यहाँ से एक व्यक्ति जाता था, बिना कुछ किए लाठियां खाता था। जब वो जमीन पर गिर जाता था तो दो लोग उसे उठाकर वापस लाते थे और अगला आदमी फिर जाकर लाठियां खाता था, जिससे वो बहुत ज़्यादा भाव विभोर हो गया था कि मतलब इस प्रकार का प्रोटेस्ट कैसे हो सकता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोटेस्ट था, हालांकि हमारी History राइटिंग में इसे वो सिग्निफिकेंट प्लेस नहीं मिला है जो मिलना चाहिए था। Dandi March का इम्पैक्ट ये था कि इसके बाद कई त-, कई सारी जगहों पर इस प्रकार के जो इवेंट्स थे वो होने लगे। डिसोबीडियंस स्टार्ट हो गया। बंगाल में इस मूवमेंट को लीड किया गया सतीश चंद्र दासगुप्ता जी के द्वारा, बॉम्बे में के एफ नरीमन के द्वारा, फर्दर इलीगल मैन्युफैक्चरिंग और सेल शुरू हो गया साल्ट का, और पैरेलली जो क्लोथ और लिकर है जो फॉरेन ओरिजिन का है उसे भी बाइकआउट किया जाने लगा। महाराष्ट्र, कर्नाटका और सेंट्रल प्रोविंस में भी फॉरेस्ट लॉ को ब्रीच किया गया। गुजरात, बंगाल में लैंड टैक्स और चौकीदारी चौकीदारी टैक्सेस को पे करने से मना कर दिया गया। कई सारी जगहों पर वायलेंस की घटनाएं भी देखने को मिली, लेकिन गांधी जी इस बार पूरा मन बना के बैठे थे कि थोड़ा बहुत वायलेंस होगा तो झेल लेंगे, मूवमेंट को वापस नहीं लेंगे। सिग्निफिकेंस ये था कि इसने अंग्रेजों के खिलाफ एक बहुत बड़ा मूवमेंट तैयार किया नाइनटीन ट्वेंटीज़ में जो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हुआ था उसके बाद ये मार्च एक टर्निंग पॉइंट बना इंडिया के इंडिपेंडेंस मूवमेंट में। काफ़ी ज़्यादा नेशनल इंटरनेशनल मीडिया ने इसे कवर किया। हमारा next article index monitoring cell के बारे में है। इस सेल ने अभी हाल ही में एक रिपोर्ट को सबमिट किया। इस रिपोर्ट की प्रतिक्रिया के रूप में एक जो इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट हैं उन्होंने प्रतिक्रिया दी कि इस रिपोर्ट का जो फोकस है वो राइट टू डिसेंट होना चाहिए, विरोध करने का अधिकार होना चाहिए। बात करते हैं आईएमसी के बारे में। इसे 2020 में तैयार किया गया था इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्ट्री के द्वारा। उद्देश्य ये था कि वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में इंडिया की रैंकिंग को इम्प्रूव किया जाए, उसके लिए जो मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, जो भी रिक्वायर्ड स्टेप्स हैं उनको उठाया जाए। तो ये रिकमेंडेशन सेल दे, उसके बेसिस पे काम करेगी गवर्नमेंट और जो बाकी के एंटिटीज या स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व हैं। जो ग्रुप है वो एक ऐसा मैकेनिज्म तैयार करेगा ताकि हम अपनी खुद की भी एक रैंकिंग तैयार कर सकें, हमें आइडिया लग जाएगा कि ग्लोबल लेवल पे हमारी रैंकिंग अच्छी जाएगी या नहीं। आईएमसी में होता कौन है, यानी कि Index Monitoring Cell में, इसमें प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो के डायरेक्टर जनरल होते हैं, registrar of newspaper of India के जो ऑफिशियल्स हैं, bureau of outreach and communication और जो प्रेस फैसिलिटेशन यूनिट्स हैं, इन सभी के मेंबर्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं। प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया और नीति आयोग के जो सचिव होते हैं वो भी इसका हिस्सा होते हैं। अपनी की रिकमेंडेशन के तौर पर इस रिपोर्ट में यह कहा गया कि इंडिया को डिफेमेशन को डीक्रिमिनलाइज करना होगा। सेक्शन 499 के तहत अगर कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति की छवि को खराब करने का प्रयास करता है, इन दैट केस जिस व्यक्ति की छवि खराब हुई है या उसे ऐसा लगता है कि उसकी छवि खराब हुई है, वो सेक्शन 499 के तहत उस व्यक्ति के खिलाफ केस दर्ज कर सकता है। जो जर्नलिस्ट हैं वो अक्सर इसका शिकार बनते हैं क्योंकि उनका काम रिपोर्टिंग करना है। इन दैट पार्ट वो अपने ओपिनियन शेयर करते हैं, कई बार उनके ओपिनियन कुछ लोगों के खिलाफ होते हैं। इन दैट केस उन्हें समटाइम्स डिफेमेशन के चार्जेस फेस करने पड़ते हैं। इन दैट केस डेफिनेटली जो इंडिया के प्रेस की फ्रीडम है वो हिंडर होती है। तो रिकमेंडेशन में ये कहा गया कि हम इस जो सेक्शन 499 है इसे ही डीक्रिमिनलाइज कर दें। पैनल ने यह भी कहा कि अगर किसी मीडिया हाउस या पब्लिकेशन के खिलाफ कोई एफआईआर लॉन्च करनी है तो उसके पहले प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया की प्रायर रिकमेंडेशन जरूर से ले ली जाए। वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की बात करते हैं जिसके बारे में हम काफी कंसर्न हैं। इसे जारी किया जाता है एक non profit organisation reporters without borders के द्वारा।
ये जर्नलिस्ट के ऊपर या मीडिया हाउसेस के ऊपर जो दुनिया भर में अटैक्स हो रहे हैं उनको डॉक्यूमेंट करते हैं, उसके बेसिस पर रैंकिंग जनरेट करते हैं। हेडक्वार्टर इनका पेरिस में है। इंडिया को 2020 की रैंकिंग में 180 कंट्रीज में 142 रैंक दी गई। कई सारे पैरामीटर्स इनके होते हैं, लाइक प्लूरलिज्म कैसा है, वेरियस ओपिनियंस एक्सेप्ट होते हैं कि नहीं, मीडिया कितना इंडिपेंडेंट है, Environment कैसा है, और जो मीडिया हाउसेस हैं वो खुद को कितना सेंसर लगाते हैं, लीगल फ्रेमवर्क कैसा है, ट्रांसपेरेंसी कैसी है। ऐसे कई सारे मुद्दों के बेसिस पे इवेल्युएशन करती है ये body. Next article places of worship special provision act 1991 के बारे में है। सुप्रीम कोर्ट ने अभी सेंट्रल गवर्नमेंट से ये कहा, एक प्ली दी गई है इस कानून को लेकर, आप इस पर रिस्पॉन्ड करिए। इस कानून में होल एंड सोल क्या था मैं आपको बताता हूं। इस कानून को 1991 में पास किया गया था। उस समय काफी हैवॉक चल रहा था कई सारे रिलीजियस प्लेसेस को लेकर, जिसमें बात चल रही थी कि ये प्लेसेस जो मुस्लिम कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं एक्चुअली में ये हिंदू कम्युनिटी के रिलीजियस प्लेसेस हुआ करते थे। ऐसे विवाद आगे ना बढ़ें, इस समय उस समय की सरकार ने इस कानून को पास किया, places of worship special provision act 1991, जिसमें यह कहा गया कि नाइनटीन, 15 अगस्त 1947 को जो भी रिलीजियस प्लेस जिसके पास था वो उसी के पास रहेगा, उसमें अब कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा ताकि विवाद ना हो। ध्यान दीजिएगा कि उस समय जो राम जन्मभूमि और बाबरी मस्जिद का पूरा मुद्दा है वो काफी हाईलाइटेड था। बाबरी विध्वंस की घटना उस समय तक नहीं हुई थी, लेकिन ये मुद्दा इतना ज्यादा हाईलाइटेड था कि इसे इस अगर कानून के एम्बिट में लाते तो विवाद और बढ़ जाता। इसीलिए इस कानून को बाकी सभी रिलीजियस प्लेसेस पर तो लागू किया गया, लेकिन राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद डिस्प्यूट को इससे एग्जेम्प्ट कर दिया गया। पर्पस बिल्कुल क्लियर था, ताकि किसी रिलीजियस प्लेस को वापस से कन्वर्ट करने की संभावना ना बने और इस बात को लेकर विवाद ना हो। ऐसा इस सेक्शन 3 में कहा गया है कि कोई भी पर्सन ऐसा प्रयास नहीं करेगा। सेक्शन 4 का क्लॉज 2 ये बोलता है कि 15 अगस्त 1947 को जो रिलीजियस प्लेस जिसके पास था उसी के पास रहेगा। उस दौरान अगर कोई भी प्रोसीडिंग पेंडिंग थी तो वो उसी समय खारिज हो जाएगी। हाँ, उसके बाद अगर कोई केस चला 1947 से लेकर 1991 के बीच में तो उस पर विचार विमर्श किया जाएगा। सेक्शन 6 ये बोलता है अगर कोई व्यक्ति ऐसा करने का प्रयास करता है तो उसे 3 साल की जेल की सजा होगी। और सेक्शन 5 के तहत ये जो राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद डिस्प्यूट था इसे एग्जेम्प्ट कर दिया गया। अभी 2018 में एक मुस्लिम ग्रुप ने इसका, इस कानून का विरोध भी किया था। उन्होंने कहा इस प्रकार से तो रिलीजियस डिस्प्यूट को मेंटेन करने की बात की जा रही है। अगर हम चाहते हैं कि कोई ऐसा रिलीजियस प्लेस है जो एंशिएंट फॉर्म में हिंदू से बिलोंग करता था, हम उसे एमिकेबली उन्हें सौंपना चाहते हैं तो ये कानून हमें सौंपने ही नहीं देगा। और इस तरीके से तो दोनों कम्युनिटीज के बीच में विवाद बहुत लंबे समय तक बना रहेगा। और अभी हाल ही में इस पर भी एक प्ली डाली गई है कि ये सेकुलरिज्म के खिलाफ है। हमारा next article NCT of Delhi amendment bill 2021 के बारे में है। अभी हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने government of national capital territory of Delhi amendment bill 2021 Lok Sabha में रखा, जिसके बाद काफी हल्ला मचा। इस बिल का जो ऑब्जेक्टिव है वो ये है कि जो नेशनल कैपिटल टेरिटरी है उसके प्रोविजंस में कुछ सिग्निफिकेंट चेंजेस लेकर आए जाएं।
ये जो अमेंडमेंट बिल है ये government of national capital territory of Delhi act 1991 को अमेंड कर देगा, जिसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि जो दिल्ली में लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, उनकी पावर्स को बढ़ाया जाए ताकि वो जो अभी गवर्नमेंट की फंक्शनिंग है उसमें एक की रोल प्ले कर सके। अब इसमें प्रपोजल किन बातों का है? एक बहुत ही सिग्निफिकेंट प्रपोजल है जिस पर वर्तमान की दिल्ली सरकार ने कड़ी आपत्ति जताई है। इसमें यह कहा गया है कि दिल्ली में अब गवर्नमेंट का मतलब होगा लेफ्टिनेंट गवर्नर। मतलब अगर कोई भी लॉ लेजिस्लेटिव असेंबली के द्वारा पास किया जा रहा है, इसका मतलब होगा कि उसे लेफ्टिनेंट गवर्नर ने पास किया है। इससे यह क्लियर हो गया कि लॉ मेकिंग प्रोसेस में लेफ्टिनेंट गवर्नर का एक की रोल होगा और कोई भी लॉ इनके थ्रू ही फाइनल अप्रूवल ले पाएगा। दूसरा जो उनका रोल है वो एग्जीक्यूटिव एक्शन में लिया गया है। ये कहा गया कि सर्टेन मैटर्स, ऑल मैटर्स की बात नहीं की गई है, सर्टेन मैटर्स की बात की गई है, लेकिन यहां पर भी एलजी को पावर दी गई है कि वो मैटर स्पेसिफाई कौन करेगा, लेफ्टिनेंट गवर्नर ही स्पेसिफाई करेंगे। ऐसे मैटर्स जो भी लेफ्टिनेंट गवर्नर स्पेसिफाई करेंगे वहां पर दिल्ली की सरकार को एग्जीक्यूटिव एक्शन लेते वक्त भी उनसे ओपिनियन लेना होगा। अगर कोई भी ऐसा बिल है जो लेफ्टिनेंट गवर्नर को ऐसा लगता है कि दिल्ली की सरकार के एम्बिट के बाहर है, वो ऐसे मुद्दों को रिजर्व कर सकते हैं प्रेसिडेंट के लिए। तो काफी ज्यादा अधिकार दे दिए गए हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर को इस बिल में, अगर ये पास होता है उसके बाद। यहां पर देखिए ये भी कहा गया कि जो भी रूल्स बनाए जाएंगे दिल्ली असेंबली के लिए, जो प्रोसीजर या कंडक्ट ऑफ बिजनेस है उसके पर्सपेक्टिव से, वो rules of procedure and conduct of business in Lok Sabha के साथ इनकंसिस्टेंट नहीं होने चाहिए, मतलब बिल्कुल वैसे ही होने चाहिए, उसके प्रावधानों के खिलाफ नहीं होने चाहिए। तो ये सारे प्रावधान किए गए हैं। यूनियन टेरिटरी ऑफ दिल्ली की बात करें तो यूनियन टेरिटरी जो दिल्ली की है उसके पास एक लेजिस्लेचर होगा। इसका प्रावधान किया गया है। 1991 में एक अमेंडमेंट आया था, सिक्सटी नाइन्थ अमेंडमेंट, उसके तहत कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 239 ए ए ऐड किया गया, उसी के तहत ये प्रावधान किए गए हैं। एग्जिस्टिंग एक्ट के मुताबिक पब्लिक ऑर्डर, पुलिस और लैंड, इन मुद्दों को छोड़कर दिल्ली की जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो सभी मुद्दों पर लॉ बना सकती है, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स पास कर सकती है, मतलब वैसे ही फंक्शन कर, कर सकते हैं जैसे कि बाकी स्टेट्स फंक्शन करते हैं। अब यहां पर कुछ कंसर्न्स हैं। जो दिल्ली की गवर्नमेंट है उनका यह कहना है कि चूंकि उनके पास एक इलेक्टेड गवर्नमेंट है तो वो किसी भी मुद्दे पर कानून बना सकते हैं except public order, police and land. जो स्टेट और कंकरेंट लिस्ट है बाकी मुद्दों पर वो फ्री हैं। वो ऐसा कहते हैं कि 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने जब एक टसल चल रहा था लेफ्टिनेंट गवर्नर और दिल्ली गवर्नमेंट के बीच में, तो वहां पर यह क्लियर किया था कि इन तीन मुद्दों को छोड़कर बाकी मुद्दों पर दिल्ली की गवर्नमेंट फंक्शन कर सकती है आसानी से। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था कि लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हैं वो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की एड एंड एडवाइस पर काम करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी क्लैरिफाई किया था कि जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं उनके पास कोई इंडिपेंडेंट डिसीजन मेकिंग पावर नहीं है और कोई जो डिस्प्यूट का मुद्दा होगा उस उसे वो प्रेसिडेंट के पास भेज सकते हैं, रिजर्व कर सकते हैं, सारे मुद्दों को नहीं।
लेकिन यहाँ पर गवर्नमेंट ने कई सारे बदलाव के प्रावधान किए हैं। उनका ये कहना है कि हर मुद्दा जो है, जो फंक्शनिंग है या किसी कमेटी का गठन किया जाना है, इन सभी में लेफ्टिनेंट गवर्नर का एक की रोल होना चाहिए। तो इस कानून के साथ ही दिल्ली की गवर्नमेंट और केंद्र सरकार एक बार फिर से आमने सामने है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल इलेक्टोरल बॉन्ड्स के बारे में है। सुप्रीम कोर्ट के सामने एक प्ली रखी गई थी कि अप्रैल के शुरुआती 10 दिनों में जो इलेक्टोरल बॉन्ड्स खरीदे जाने वाले हैं या एसबीआई जो उन्हें बेचने वाला है, उस पर स्टे लगा दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने इस प्ली को सुनने का मन बना लिया है, स्टे भी लगाया नहीं है, बस वो इस केस को सुनने को राजी हो गए हैं। ये काफी सिग्निफिकेंट है क्योंकि कुछ राज्यों में स्टेट असेंबली इलेक्शंस होने वाले हैं और जो पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं वो इलेक्टोरल बॉन्ड्स के ऊपर अपनी फंडिंग को लेकर डिपेंडेंट होती हैं। इन दैट केस ये काफी इंपॉर्टेंट होगा। मैं आपको बता दूं कि वर्तमान के नियमों के मुताबिक साल में केवल 4 महीने ही इलेक्टोरल बॉन्ड्स को खरीदा जा सकता है, वो भी इन चारों महीनों के केवल शुरुआती 10 दिनों में। ये 4 महीने हैं जनवरी, अप्रैल, जुलाई और अक्टूबर। अक्टूबर के शुरुआती 10 दिनों में इलेक्टोरल बॉन्ड्स को खरीदे जाने का प्लान बना रहा होगा जो भी खरीदना चाहता है, तो उससे स्टे करने की बात की जा रही है। Electoral bonds interest free bearer financial instruments हैं, मतलब आपने बॉन्ड खरीदा है इसका मतलब ये नहीं कि आपको कोई ब्याज वगैरह मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ एक टूल है जिसके माध्यम से आप किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन दे सकते हैं। इस मैकेनिज्म को लाने के लिए सरकार फाइनेंस बिल 2017 लेकर आई थी, जिसे पास करवाने के बाद ये पूरा मैकेनिज्म डेवलप किया गया। बॉन्ड्स आप कुछ सर्टेन अमाउंट्स के ही खरीद सकते हैं। ऐसा नहीं है कि मुझे 7,000, 9,000, 15,000 या 18,000 का बॉन्ड दे दीजिए, ऐसा नहीं है। बॉन्ड अगर आपको खरीदना है तो आप या तो 1,000, 10,000, 1 लाख, 10 लाख या 1 करोड़ का ही खरीद सकते हैं। कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं है। मैक्सिमम लिमिट भला क्यों लगाएंगे? पॉलिटिकल पार्टीज को तो जितना ज़्यादा पैसा मिल जाए उतना ही अच्छा है। एलिजिबिलिटी की बात करें, आप किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को इलेक्टोरल बॉन्ड नहीं दे सकते। केवल ऐसी ही पार्टी इलेक्टोरल बॉन्ड रिसीव कर सकती है जिसने लास्ट लोकसभा इलेक्शंस में या फिर लेजिस्लेटिव असेंबली के इलेक्शन में कम से कम 1% वोट्स अवेल किए हों। कोई भी ऐसा व्यक्ति जो इंडिया का सिटीजन है या फिर कोई भी एंटिटी जो इंडिया में स्टैब्लिश्ड है या इनकॉर्पोरेट की गई है, वो इलेक्टोरल बॉन्ड्स खरीद सकते हैं। कोई व्यक्ति इसे इंडिविजुअली भी खरीद सकता है या दो चार लोग मिलकर भी खरीद सकते हैं। अभी केवल जो ऑथोराइज्ड बैंक है वो एसबीआई ही है। एसबीआई के जरिए ही इलेक्टोरल बॉन्ड्स को खरीदा जा सकता है। कोई भी व्यक्ति जो इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदने के लिए बैंक में जाता है, वो वहां से जब वो बॉन्ड खरीदता है तो उस बॉन्ड पर उस इंडिविजुअल की कोई भी डिटेल नहीं होती। उसके बाद अगर वो किसी पार्टी को वो बॉन्ड देता है, जो बॉन्ड जिस बॉन्ड के जरिए वो पार्टी अमाउंट रिसीव करती है, वो भी उस इंडिविजुअल की कोई डिटेल नहीं रखती। इसका मतलब ये है कि जिस व्यक्ति ने वो बॉन्ड खरीदा और जिस पार्टी को दिया उस व्यक्ति की डिटेल पूरी तरीके से गायब कर दी जाती है। ऐसा इसलिए किया गया है ताकि जो इंडिविजुअल किसी पार्टिकुलर पॉलिटिकल पार्टी को सपोर्ट कर रहे हैं, अगर उनकी पार्टी ना जीते तो जो पार्टी जीती है वो उनके प्रति होस्टाइल ना हो कि आपने तो हमको डोनेशन दिया ही नहीं था, आपने तो अपोजिशन पार्टी को डोनेशन दिया था। तो इससे किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आखिर किसी व्यक्ति ने डोनेशन किसको दिया। अब जिस पार्टी को डोनेशन मिला है उसे भी पंद्रह दिनों के भीतर उस बॉन्ड को कैश करवाना होगा। पंद्रह दिनों में वो बॉन्ड एक्सपायर कर जाएगा। अगर पंद्रह दिनों के बाद वो एसबीआई के पास वो बॉन्ड लेकर जाते हैं तो एसबीआई उनको पैसे नहीं देगी। ऐसा नहीं कि वो किसी भी अकाउंट में पैसे ले सकते हैं। पॉलिटिकल पार्टीज को इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए पैसे लेने के लिए एक स्पेसिफिक अकाउंट खोलना होगा, जिस अकाउंट को इलेक्शन कमीशन वेरीफाई करेगा ताकि ट्रांसपेरेंसी बनी रहे। जो इलेक्टोरल बॉन्ड हैं उन्हें एलिजिबल पार्टी जब भी डिपॉजिट करेगी सेम डे उन्हें अमाउंट मिल जाएगा। हालांकि इलेक्टोरल बॉन्ड का जो सबसे बड़ा क्रिटिसिज्म है वो ये है कि जो व्यक्ति इलेक्टोरल बॉन्ड को खरीद रहा है, यहाँ पे ये कहा गया है कि दो हज़ार से अगर बड़ा अमाउंट है तो आप उसे कैश में नहीं दे सकते, उसके लिए आपको बॉन्ड खरीदना होगा। तो जो व्यक्ति बॉन्ड खरीद के दे रहा है किसी पार्टी को, उसकी कोई भी डिटेल नहीं होती, मतलब पूरी तरीके से एम्बिग्यूटी क्रिएट कर दी जाएगी, कौन फंडिंग कर रहा है पता नहीं चलेगा। अब इसका जो ऑब्जेक्टिव बताया गया है कि किसी को पता ना चले ताकि कोई पार्टी उस व्यक्ति के प्रति होस्टाइल ना हो। अब ये लॉजिक इस तरीके से डिफाई हो जाता है क्योंकि एसबीआई इन बॉन्ड्स को बेच रहा है, तो भले ही उस व्यक्ति की डिटेल उस इलेक्टोरल बॉन्ड पे ना हो, वो पार्टी उस व्यक्ति की डिटेल मेंटेन ना करे, लेकिन एसबीआई तो उस व्यक्ति की डिटेल मेंटेन करेगा ना कि हाँ ये व्यक्ति इतने अमाउंट का बॉन्ड खरीद के लेकर गया है, और जो पार्टी इन पावर है वो डेफिनेटली उस डिटेल को एक्सेस कर सकती है। तो इसका लॉस उन पार्टीज को होगा जो पावर में नहीं है। इस लिहाज से इलेक्टोरल बॉन्ड को क्रिटिसाइज किया जाता है। Next article chief justice of India के बारे में है। चीफ जस्टिस शरद ए बोबडे ने अभी रिकमेंड किया अपने बाद आने वाले चीफ जस्टिस का नाम। नाम उन्होंने बताया है एन वी रमन का, या एन वी रमना आप कह लीजिए। ये सीनियर मोस्ट जज हैं सुप्रीम कोर्ट के। तो इसके बाद चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की जो पदवी है वो इन्हें ही मिलेगी, जो जिम्मेदारी है वो इन्हें ही मिलेगी। बात करते हैं, देखिए जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं वो चीफ जज होते हैं सुप्रीम कोर्ट के, हाईएस्ट रैंकिंग ऑफिसर होते हैं इंडियन जुडिशरी में जस्टिस रमना। अब ये 24 अप्रैल के बाद भारत के forty eighth chief justice of India बन जाएंगे। तो महज शरद ए बोबडे के इनके नाम को रिकमेंड कर देने से ये चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बन जाएंगे। मतलब ये क्या मामला हुआ, किसी ने कह दिया कि मेरे बाद सक्सेसर ये होंगे तो ये तय हो गया कि वो चीफ जस्टिस बन जाएंगे। बिल्कुल ऐसा ही होता है। इंडिया में बात करते हैं, जो आर्टिकल 124 है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, वो ये तो बताता है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस का अपॉइंटमेंट कैसे होगा, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस का अपॉइंटमेंट कैसे होगा इसका हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कोई स्पेसिफिक प्रोविजन है ही नहीं।
एक जो प्रोविजन चलता आ रहा है दैट इज कि सीजीआई जो होंगे वो सीनियर मोस्ट जज होंगे सुप्रीम कोर्ट के। अब क्या प्रोसीजर ऑप्ट किया जाता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को अपॉइंट करने के लिए? लॉ मिनिस्टर को जिम्मेदारी दी जाती है। वो जो आउटगोइंग सीजीआई होते हैं उनसे रिकमेंडेशन लेते हैं। जो वर्तमान में सीजीआई हैं वो रिटायर हो जाएंगे तो नया कौन आएगा, तो जो वर्तमान में है उनसे ही पूछा जाता है कि आप बताइए कि किसको आपके बाद चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बना दिया जाए। तो जो सबसे सीनियर मोस्ट जज होता है वो उसका नाम रिकमेंड कर देते हैं कि मेरे बाद ये सबसे सीनियर हैं तो आप इन्हें ही सीजीआई बना दीजिए। लेकिन कई बार डाउट इस बात पर होता है कि जो उनके बाद सीनियर हैं क्या वो मेंटली या फिजिकली इतने कैपेबल हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट या पूरे देश की जो जुडिशरी है उसे हैंडल कर सकें। इस संबंध में अगर कोई डाउट आता है तो आर्टिकल 124 क्लॉज 2 इस बारे में भी प्रावधान करता है कि लॉ मिनिस्टर बाकी के जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के उनसे भी कंसल्ट कर सकते हैं कि उनसे पूछ लें कि क्या आपको लगता है ठीक है कर लेंगे काम कि नहीं कर लेंगे। उनके पास एक बार नाम आ गया, जो सीनियर मोस्ट जज हैं, जो आउटगोइंग सीजीआई, उन्होंने नाम रिकमेंड कर दिया, तो फिर लॉ मिनिस्टर इस बात की रिकमेंडेशन प्राइम मिनिस्टर को देते हैं और प्राइम मिनिस्टर उनका नाम सजेस्ट कर देते हैं प्रेसिडेंट को कि आप इन्हें ही हमारे लिए सीजीआई या पूरे देश के लिए जो सीजीआई है वो अपॉइंट कर दीजिए। अब देखिए, चूंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में सीजीआई बनने की कोई स्पेसिफिक एलिजिबिलिटी तो दी नहीं गई है, तो एक परंपरा चली आ रही है कि जो सीनियर मोस्ट जज होंगे उन्हें ही चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बना दिया जाएगा। अब बड़ा सवाल यह है कि सीनियरिटी को जज कैसे करते हैं। ध्यान दीजिएगा कि सीनियरिटी को जज करने का क्राइटेरिया एज बिल्कुल नहीं है। जो उम्र में ज़्यादा बड़ा है वो सीजीआई बनेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। सीनियरिटी जज की जाती है कि सुप्रीम कोर्ट में अपॉइंटमेंट किसे पहले मिला है, मतलब जिसने जितने ज़्यादा समय तक सुप्रीम कोर्ट में सर्व किया है वो उतना सीनियर माना जाएगा, चाहे उम्र में वो छोटा ही क्यों ना हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखिए कुछ डाउट्स क्रिएट होते हैं इस दौरान कि अगर दो लोगों का अपॉइंटमेंट एक ही दिन हुआ है तब हम कैसे पता करेंगे कि दोनों में सीनियर कौन है। जैसे कुछ लोग ऐसे सिली क्वेश्चंस करते हैं कुछ टीचर्स से कि सर अगर प्रेसिडेंट की मृत्यु हो जाए तो फिर प्रेसिडेंट कौन बनेगा, वाइस प्रेसिडेंट बनेगा, वाइस प्रेसिडेंट भी मर जाए तो प्रेसिडेंट कौन बनेगा, तो सीजीआई बन जाएगा। जब सीजीआई भी मर जाए तो फिर प्रेसिडेंट कौन बनेगा, तो इस पर टीचर जवाब देता है कि अगर तुम ही मर जाओ तो फिर ये सवाल कौन करेगा। अरे भाई एक साथ सब क्यों मर जाएंगे। वैसे हर चीज़ का प्रावधान होता है, अगर सीजीआई भी मर जाएगा तो उसके बाद कोई ना कोई सीजीआई तो बनेगा ना, जो सीजीआई बनेगा वही प्रेसिडेंट बन जाएगा, यानी कि सीनियर मोस्ट जज। तो सीनियर मोस्ट जज तो सुप्रीम कोर्ट में हमेशा रहेंगे, तो हमारे पास प्रेसिडेंट हमेशा रहेगा, कोई समस्या की बात नहीं है। वैसे ही यहाँ पर भी अगर ये केस आता है, लाइक दो लोगों ने सेम डे पर अपॉइंटमेंट लिया है सुप्रीम कोर्ट में, तो फिर हम कैसे पता करेंगे कि सीनियर कौन है। तो यहाँ पे देखा जाएगा कि शपथ किसने पहले ली थी। हो सकता है दोनों लोगों के शपथ का दिन अलग अलग हो, एक व्यक्ति ने पहले ही शपथ ले ली हो, दूसरे ने कुछ दिन बाद ली हो। तो अगर किसी ने पहले ही शपथ ली है तो वो सीनियर बन जाएगा, चाहे अपॉइंटमेंट सेम डे पर हुआ हो। अब एक किस्सा ये भी हो सकता है कि दोनों लोगों ने एक ही दिन शपथ ले ली हो, तो अगर दोनों लोगों ने एक ही दिन शपथ ली है तब कैसे पता करेंगे कि कौन सीनियर है? तो फिर ये देखा जाएगा कि हाई कोर्ट में किसने कितने ज्यादा समय तक सर्व किया है। अगर किसी ने हाई कोर्ट में एक व्यक्ति की तुलना में ज्यादा समय तक सर्व किया है तो फिर उसे सीनियर मान लिया जाएगा। अब देखिए, ये बहुत अनयूजुअल है कि हाई कोर्ट में भी दोनों ने equal number of days serve किया हो। ठीक है, एक क्राइटेरिया और देखा जाता है, जैसे कुछ लोगों को सीधे बार से, जैसे क्राइटेरिया ये है ना कि पांच साल तक आप हाई कोर्ट के जज हो या फिर दस साल तक किसी हाई कोर्ट में एज एडवोकेट आपने सर्व किया हो, तो मतलब एक एडवोकेट भी सुप्रीम कोर्ट का जज बन सकता है। तो अगर कोई बार से अपॉइंट होकर आया है तो उसकी तुलना में जो बेंच से अपॉइंट होकर आया है, यानी कि हाई कोर्ट का जज जो सुप्रीम कोर्ट में जाकर सर्व कर रहा है, उसे प्रायोरिटी दी जाएगी। इस परंपरा को इतिहास में दो बार ब्रीच किया गया है। 1973 में ए एन रे को उनके तीन सीनियर जजेस से सुपरसीड करके सीजीआई बना दिया गया था, क्योंकि इंदिरा गांधी जी नाराज चल रही थी और उसी समय उस समय उन्हीं की सरकार हुआ करती थी। 1975 में मिर्जा हमीदुल्ला बेग, इन्हें एम एच बेग के नाम से भी पुकारा जाता है, इन्हें सीजीआई बना दिया गया था जस्टिस एच आर खन्ना को सुपरसीड करके। तो ऐसे कई बार केसेस हुए हैं। टेन्योर की अगर हम बात करें तो एक बार अगर सीजीआई अपॉइंट हो जाते हैं तो पैंसठ वर्ष की उम्र तक अपने पद पर बने रहते हैं। आर्टिकल 124 का क्लॉज 4 ये कहता है कि सुप्रीम कोर्ट के जज को इंपीचमेंट के प्रोसेस के माध्यम से ही जो पार्लियामेंट में चलाया जाता है उनके पद से हटाया जा सकता है। हमारा next article sixth schedule areas के बारे में है। Union minister of home affairs ने अभी हाल ही में लोकसभा को इन्फॉर्म किया कि हमारे पास ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है कि हम आसाम के सिक्स्थ शेड्यूल के एरियाज में पंचायती राज की व्यवस्था को लागू करें, ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं है। बात करते हैं सिक्स्थ शेड्यूल के बारे में, लेकिन उसके पहले मैं आपको एक अंतर स्पष्ट कर देता हूं। देखिए, एक है पांचवी अनुसूची और दूसरी है छठवीं अनुसूची। अक्सर हमें कंफ्यूजन होता है कि दोनों में अंतर क्या है, तो मैं बता दूं कि एक चीज बिल्कुल कॉमन है, पांचवी अनुसूची और छठवीं अनुसूची दो की दोनों ही ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए हैं। ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए होने का मतलब यह है कि उनकी जो कल्चरल आइडेंटिटी है, जो उनका एक इंडिजीनियस नेचर है, हम उसे कंजर्व करें। अब अगर पांचवी और छठी दोनों ही अनुसूचियां ट्राइबल पॉपुलेशन के लिए हैं तो फिर दो क्यों हैं, अलग-अलग क्यों मतलब अनुसूची बनाई गई, सब एक ही में क्यों नहीं रख दिया गया? तो एक जो फंडामेंटल डिफरेंस है वो ये है कि पांचवी अनुसूची में आपको बाकी के सारे राज्य मिलेंगे, जबकि छठी अनुसूची में आपको आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम ये राज्य मिलेंगे। ये चारों राज्य आपको पांचवी अनुसूची में नहीं मिलेंगे, ये केवल छठी में है। आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उसके लिए प्रावधान छठी अनुसूची में किए गए हैं। यहां पर भी ट्राइबल पॉपुलेशन है बाकी राज्यों की, तो फिर अलग-अलग क्यों किया गया?
मतलब दोनों ही अगर ट्राइबल पॉपुलेशन है तो छठी अनुसूची में जो आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उसे भी पांचवी अनुसूची में डाल देते तो क्या हो जाता? रीजन फंडामेंटल ये है कि आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो बाकी ट्राइबल पॉपुलेशन से काफी डिफरेंट है। ये अभी भी खुद को मेन स्ट्रीम से नहीं जोड़ पाए हैं। बाकी जो ट्राइबल पॉपुलेशन है वो कहीं ना कहीं मेन स्ट्रीम पॉपुलेशन से जुड़ गई है, जबकि ये अभी भी अपना जो प्रिस्टीन नेचर है, जो प्राचीनता है, वो बनाए रखे हुए हैं। इसीलिए इनके लिए छठी अनुसूची में अलग से प्रावधान किया गया है। पांचवी अनुसूची में ट्राइबल पॉपुलेशन को कंजर्व करने के लिए या फिर उनके जो इंडिजीनियस नेचर है उसे प्रोटेक्ट करने के लिए ट्राइबल एडवाइजरी काउंसिल का प्रावधान किया गया है। वहीं दूसरी ओर छठी अनुसूची में ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट का प्रावधान है और इन्हें एडमिनिस्टर करने के लिए ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स होती हैं। तो छठी अनुसूची के बारे में बात कर रहे हैं। ये आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की जो ट्राइबल पॉपुलेशन है उसकी ऑटोनॉमी को प्रिजर्व करने के लिए तैयार किया गया है। वहां पर उन्हें लैंड, हेल्थ, एग्रीकल्चर और बाकी कई सारे मुद्दों पर काफी ऑटोनॉमी होती है लॉज वगैरह बनाने को लेकर। आसाम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम में आपको 10 ऑटोनॉमस काउंसिल्स मिलेंगी। ये जो स्पेशल प्रोविजन है इसके संबंध में आपको आर्टिकल 242, 244 के क्लॉज 2 और आर्टिकल 275 के क्लॉज 1 में प्रावधान मिल जाएंगे। प्रोविजंस क्या हैं? सिक्स्थ शेड्यूल को लेकर गवर्नर इंपावर्ड होते हैं किसी एरिया को ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट के तौर पर ऑर्गेनाइज या रीऑर्गेनाइज करने को लेकर। यह अधिकार गवर्नर के पास है। अगर मान लीजिए एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट जो डिक्लेयर किया गया है उसमें अलग अलग ट्राइब्स हैं, तो फिर उन अलग अलग ट्राइब्स के लिए उस ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट के भीतर ही ऑटोनॉमस रीजन बनाए जाएंगे। लाइक ये एक ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट बनाया गया, लेकिन इसमें कई सारी ट्राइबल पॉपुलेशंस और भी हैं, अलग अलग हैं, तो फिर इनके लिए अलग अलग ऑटोनॉमस रीजन्स बना दिए जाएंगे। कंपोजिशन की बात करें तो इस ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट को एडमिनिस्टर करने के लिए ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल या डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बनाई जाएगी। ये डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होगी, इसमें होंगे 30 मेंबर्स। 30 मेंबर्स में से जो 4 मेंबर्स होंगे उन्हें तो गवर्नर अपॉइंट अपनी ओर से नॉमिनेट करेंगे और बाकी की जो 26 होंगे उनको इलेक्ट किया जाएगा एडल्ट फ्रेंचाइज के माध्यम से। जो लोग इलेक्ट किए जाएंगे यानी कि ये 26 लोग, इनका टेन्योर 5 साल का होगा अगर उसके पहले काउंसिल को डिसॉल्व ना किया जाए तो। और ये जो बाकी के 4 मेंबर हैं जिनको नॉमिनेट किया जाएगा गवर्नर के द्वारा, ये लोग गवर्नर के प्रसाद पर्यंत अपने पद पे बने रहेंगे। हर ऑटोनॉमस रीजन के पास एक सेपरेट रीजनल काउंसिल भी होगी। लाइक हम यहाँ पे बात कर रहे थे, यहाँ पर तो ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल होगी और इनके पास एक रीजनल काउंसिल भी होगी जो इस रीजन के एडमिनिस्ट्रेशन को देखेगी। काउंसिल के पास काफी पावर होती है, ये पूरे एरिया को एडमिनिस्टर करते हैं। ये land, forest, canal water, shifting cultivation, village administration, inheritance of property, marriage, divorce, social custom, इन सभी मुद्दों पर कानून भी बना सकते हैं। हालांकि इनके कानूनों को गवर्नर की एसेंट रिक्वायर्ड होती है। इसके अतिरिक्त विलेज काउंसिल का भी प्रावधान होता है। जो विलेज काउंसिल होती है वो कोर्ट चला सकते हैं विवादों का निपटारा करने के लिए वेरियस ट्राइब्स के बीच में, और अपील को भी सुन सकते हैं।
इस संबंध में जो हाई कोर्ट के अधिकार होंगे वो क्या होंगे, ये गवर्नर ही स्पेसिफाई करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको पांचवी और छठवीं अनुसूची की बातों में काफी कुछ क्लैरिटी आ गई होगी।
हमारा next article adjournment sine die के बारे में है। अभी हाल ही में राज्यसभा को एडजर्नमेंट साइन डाई डिक्लेयर किया गया, जिसके बाद पार्लियामेंट का जो बजट सेशन है वो खत्म हो गया। लोकसभा इसके पहले ही खत्म कर दी गई थी या इसको एडजर्न कर दिया गया था साइन डाई फॉर्म में। दो महीने का ये जो लॉन्ग बजट सेशन था वो इसके साथ ही समाप्त हुआ। अब ये एडजर्नमेंट साइन डाई का मतलब क्या होता है? ये डायलॉग आपने अक्सर सुना होगा कि हाउस को दो दिनों के लिए एडजर्न किया जाता है। देखिए, कई बार ऐसा होता है कि जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स हैं वो हो हल्ला मचाते हैं, पेपर्स फाड़ देते हैं, कुर्सियां तोड़ देते हैं, तो फिर जो स्पीकर होते हैं या फिर चेयरपर्सन होते हैं वो नाराज़ हो जाते हैं, तो वो कह देते हैं कि मैं दो दिन के लिए जो हाउस है उसे एडजर्न कर रहा हूँ। वो होता है एडजर्नमेंट। यही डिफरेंस है एडजर्नमेंट और एडजर्नमेंट साइन डाई में। जब हाउस को स्पीकर या चेयरपर्सन एडजर्न करते हैं तो वो बताते हैं कि कितने समय के लिए हम एडजर्न कर रहे हैं। अब वो एडजर्नमेंट एक दिन के लिए, एक हफ्ते के लिए, एक महीने के लिए हो सकता है, और अगर वो टाइम ना बताएं तो उसे एडजर्नमेंट साइन डाई कहा जाएगा। एडजर्नमेंट साइन डाई जो सिटिंग है उसे टर्मिनेट कर देता है। सिटिंग का मतलब क्या होता है? देखिए, ये पार्लियामेंट है, पार्लियामेंट में होते हैं सेशंस। कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग दो सेशंस के बीच में छह महीने से ज्यादा का समय नहीं होना चाहिए। इंडिया में होते हैं तीन सेशंस, पहला बजट सेशन, दूसरा मानसून सेशन और तीसरा विंटर सेशन। एक सेशन में होती हैं कई सारी मीटिंग्स। मीटिंग मतलब एक दिन की जो पूरी मुलाकात है उसे मीटिंग कहा जाता है। और एक मीटिंग में होती हैं दो सिटिंग्स। पहली सिटिंग होती है मॉर्निंग सिटिंग, ठीक है, और दूसरी सिटिंग इवनिंग सिटिंग नहीं होती है क्योंकि वो रात तक नहीं बैठते, उनको टेलीविजन भी देखना होता है। तो दूसरी सिटिंग को कहा जाता है पोस्ट लंच सिटिंग। जो पहली सिटिंग होती है वो यूजुअली 11 से 1 बजे तक होती है, फिर एक घंटे का लंच होता है और फिर 2 से 6 की दूसरी सिटिंग होती है। तो जब एडजर्न किया जाता है हाउस को तो ये जो सिटिंग है उसे टर्मिनेट कर दिया जाता है। अब ये सिटिंग अगर उन्होंने कहा कि मैं इस सिटिंग को टर्मिनेट करता हूँ, मॉर्निंग में कह दिया तो मतलब 11 से 1 की सिटिंग टर्मिनेट हुई है, खाना वाना खा के 2 से 6 के बीच में हाजिर हो जाओ। अगर उन्होंने सिटिंग को टर्मिनेट किया, एडजर्न किया, लेकिन टाइम ड्यूरेशन नहीं बताया, तो उसे एडजर्नमेंट साइन डाई कहा जाता है। यूजुअली स्पीकर या फिर चेयरपर्सन ऐसा नहीं करते, ऐसा केवल तभी किया जाता है जबकि पूरा सेशन खत्म हो जाए। जब सेशन का आखिरी दिन होता है तो वो कह देते हैं कि हाउस एडजर्न हो गया, अब जब अगला सेशन होगा तो देखेंगे कब आना है। तो इतना तो क्लियर हो गया आपको कि एडजर्नमेंट साइन डाई का मतलब क्या होता है। मतलब हाउस को एडजर्न किया जाए, सिटिंग को खत्म कर दिया जाए, लेकिन टाइम ना बताया जाए। ऐसा यूजुअली सेशन के खत्म होने के बाद करता है। ये ये जो अधिकार है वो प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास होता है। देखिए, प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास ये भी अधिकार होता है कि वो एडजर्नमेंट करने के बाद किसी भी समय वापस से सिटिंग को बुला ले।
अगर टाइम बता के एडजर्न किया है तो भी बुला सकते हैं, साइन डाई में किया है बिना टाइम बताए तब भी वापस कभी भी बुला सकते हैं एक नोटिफिकेशन देके, ठीक है। Next article national commission for allied and health care professionals bill के बारे में है। लोकसभा ने अभी हाल ही में national commission for allied and health care professional bill 2021 को पास कर दिया। राज्यसभा में ये लास्ट वीक पास हो गया था। यह है क्या? यहाँ पे दो शब्द हैं, अलाइड और हेल्थ केयर प्रोफेशनल। देखिए, अगर आप इंडिया में हेल्थ सेक्टर पर निगाह डालेंगे तो आपको दो तरीके के लोग दिखेंगे। एक वो जो बहुत ही हाईलाइटेड रहते हैं, डॉक्टर्स एंड नर्सेस। लेकिन दूसरे फेज में जब आप हॉस्पिटल से इंटरेक्ट करते हैं तो आपको कुछ और भी लोग मिलते हैं जिन पर हम भी बहुत कम ध्यान देते हैं, गवर्नमेंट भी बहुत कम ध्यान देती है। वो हैं लैब टेक्नीशियंस, डाइटिशियंस। अगर आप कोई चेकअप करवा रहे हैं तो वो जो चेकअप करने वाले प्रोफेशनल्स हैं वो लोग, उन पर यूजुअली लोग ध्यान नहीं देते, जबकि उनका एक बहुत ही की रोल होता है। अगर ब्लड टेस्ट करने वाला व्यक्ति अच्छी तरीके से एक्सपर्ट नहीं है, वो आपका गलत टेस्ट कर दे तो डॉक्टर इलाज कैसे करेगा। लेकिन इनके रोल के लिए इंडिया में कोई प्रोफेशनल कोर्सेस यूनिफाइड तरीके से रन नहीं करते, ऐसी कोई प्रॉब्लम ना हो। एट द सेम टाइम बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो हेल्थ सेक्टर में रिसर्चेस में इन्वॉल्व हैं, एडवाइस करते हैं या टेक्निक्स वगैरह डेवलप करते हैं, उनको भी हम बहुत कम ध्यान देते हैं। ऐसे लोगों के लिए नया बिल प्रपोज किया गया है। ये सेकेंड ग्रुप जिस पर हम बहुत कम ध्यान देते हैं। तो बिल में देखिए, ऐसे लोगों के लिए जो कोर्सेस हैं उनके रेगुलेट और उनको एक स्टैंडर्ड पर लाने की बात की जा रही है। एक है allied health professionals. Allied allied में कौन कौन से लोग आते हैं? एसोसिएट आ जाते हैं, टेक्नीशियंस आते हैं, लाइक लैब टेक्नीशियंस हैं या फिर एमआरआई करने वाले जो टेक्नीशियंस हैं वो लोग हैं, टेक्नोलॉजिस्ट जो ट्रेंड होते हैं डायग्नोसिस को सपोर्ट करने के लिए, इलनेस, डिसीज, इंजरी, इंपेयरमेंट, इन सबको असेस करने के लिए जो लोग हैं वो अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल्स होते हैं, ठीक है। इसके अलावा इस बिल के में ये बोला गया है कि ऐसे लोगों के पास इस बिल के तहत डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए। हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स की बात कर रहे हैं तो साइंटिस्ट होते हैं, थेरेपिस्ट होते हैं और भी प्रोफेशनल्स होते हैं जो अलग अलग फील्ड में हेल्थ में एडवाइस करते हैं, रिसर्च को आगे बढ़ाते हैं, सुपरवाइज करते हैं, प्रिवेंटिव, क्यूरेटिव, रिहेबिलिटेटिव, थेरोपेटिक, ये सब सर्विसेज देते हैं। तो इनको भी इसमें कवर किया गया है। इनके पास भी इस बिल के तहत डिग्री होनी चाहिए। जो अलाइड और हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं उन्हें अलग अलग कैटेगरीज में क्लासीफाई किया गया है, मतलब हर कैटेगरीज में ये लोग आएंगे। Life science professionals, trauma and burn care professionals, surgical and anaesthesia related technology professionals, physiotherapist, इन सभी क्लासिफिकेशन में उनको क्लासीफाई कर दिया जाएगा। फर्दर जो बिल है वो एक यूनिफॉर्मिटी क्रिएट करने के लिए नेशनल लेवल पे national commission for allied and health care professionals का प्रावधान करता है। ये बताएंगे कि इनकी एजुकेशन कैसे की जाएगी, इनके लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस या प्रैक्टिसेस कैसे ऑप्ट की जाएंगी। एक ऑनलाइन सेंट्रल रजिस्ट्री भी या रजिस्टर भी तैयार किया जाएगा जिसमें सभी रजिस्टर्ड प्रोफेशनल्स का डेटा मेंटेन किया जाएगा। यूनिफॉर्म एंट्रेंस लिया जाएगा और एग्जिट एलिमिनेशन एग्जामिनेशन का भी प्रावधान किया जाएगा। राज्यों में भी यहाँ पर छह महीने के भीतर state allied and health care council के बनाने का प्रावधान किया गया है। एट द सेम टाइम ये जो नेशनल कमीशन होगा ये एक प्रोफेशनल काउंसिल का गठन करेगा सभी एरेनाज में जहां पर अलाइड और हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स वर्क कर रहे हैं, ठीक है।
हमारा अगला आर्टिकल है सेक्शन 124 ए से संबंधित। रिसेंटली री एग्जामिन करने की बात कही गई थी, कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी देखने की बात कही गई थी इस सेक्शन 124 ए की। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर्टिकुलर री एग्जामिनेशन की जो एक दलील थी, जो प्ली थी, उसको रिजेक्ट कर दिया है। ओरिजिन की बात करें तो 1837 में इसको ड्राफ्ट किया गया था थॉमस मैकॉले के द्वारा, लेकिन उसके बावजूद भी ये ओरिजिनल जो ड्राफ्ट बनाया गया उसमें ये नहीं था। जो एनेक्टमेंट थी, जो आईपीसी एनेक्ट किया गया था 1860 में, ये तब प्रेजेंट नहीं था। इसको अलग से 1870 में इंसर्ट करा जाता है जेम्स स्टेफन के द्वारा, जब इसकी सही मायने में ज़रूरत समझ में आई। आप देखेंगे इस लॉ का बहुत जगह पर यूज़ हुआ था, लेकिन सबसे पहले 1891 में यूज़ किया गया इसको, जब बंगोभाषी नाम के एक न्यूज़पेपर में, जो कि जोगेंद्र चंद्र बोस निकाला करते थे, इन्होंने जब एज ऑफ कंसेंट बिल जो आया था उसकी निंदा की, तब इनके ऊपर ये सेडिशन का चार्ज लगाया गया 124 ए आईपीसी। इसके बाद फिर झड़ी सी लग गई बाल गंगाधर तिलक, एनी बेसेंट, अली ब्रदर्स, मौलाना आज़ाद, महात्मा गांधी और ऐसे बहुत से दिग्गज नेताओं के ऊपर इस तरीके का सेडिशन का चार्ज लगाकर उनको जेल में डाला गया। सेडिशन के बारे में हम बात करें तो जो आईपीसी में सेडिशन है इसकी क्या डेफिनेशन है? इसकी डेफिनेशन है अगर कोई इंसान हेट्रेड फैलाता है, घृणा फैला रहा है, कंटेम्प्ट, और लोगों में डिससेटिस्फैक्शन इतना आ जाए कि वो वॉयलेंस करें या फिर वॉयलेंस को बढ़ाने की बात करे, चाहे वो अपने शब्दों से करे, अपने लेखन से करे, या फिर कोई साइन या विजिबल रिप्रेजेंटेशन इस तरीके का दिखाए जिससे कहीं ना कहीं डिससेटिस्फैक्शन और हेट्रेड बढ़े, तो उसको आप सेडिशन की डेफिनेशन में ले सकते हैं। अभी जो डिससेटिस्फैक्शन है ये अपने आप में काफ़ी एम्बिगुअस हो जाता है, जिसकी वजह से परेशानियां होती रही हैं। आप देखिए ये जो डिससेटिस्फैक्शन है इसको एक्सप्लेन करने की बात करी जाती है, इसको एक्सप्लेन किया जाता है कि इसमें डिसलॉयल्टी आएगी, अपने देश के प्रति एनिमिटी रखना, ये भी एक इंपॉर्टेंट पोर्शन बन जाता है डिससेटिस्फैक्शन का। आप अगर हेट्रेड, घृणा जगा रहे हैं, डिससेटिस्फैक्शन डेवलप कर रहे हैं लोगों में, तब भी आपके ऊपर सेडिशन के चार्ज लगाए जा सकते हैं। अब पनिशमेंट क्या होगा? सबसे पहले तो नॉन बेलेबल ऑफेंस है, 3 साल से लेके आपको उम्र कैद तक हो सकती है, साथ में फ़ाइन अलग से। तो 3 साल से उम्र कैद तक की सज़ा और फाइन अलग से। इसके अलावा आपको सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी, आपका पासपोर्ट छीन लिया जाएगा, आपको बिना पासपोर्ट के जीना पड़ेगा, और जब भी आपको कोर्ट में हाजिर होना होने को बोला जाएगा तब आपको हाजिर होना होगा। कुछ केसेस हैं जैसे उन्नीस सौ बासठ में Kedarnath versus state of Bihar का जो केस आया था, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि स्टेट को अपनी प्रोटेक्शन के लिए इस सेक्शन की ज़रूरत है।
फिर आप देखिए फर्दर डेवलपमेंट्स आते हैं। कोर्ट ये बात कहती है कि अगर पब्लिक डिसऑर्डर या फिर वॉयलेंस जनरेट करा जा रहा है, इन टेंडेंसीज से अगर इस चीज़ को करा जा रहा है, पब्लिक पीस को डिस्टर्ब करा जा रहा है, तब सेडिशन के चार्जेस लगेंगे। Balwant Singh versus state of Punjab 1995 का केस होता है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट और ज़्यादा क्लेरिफाई कर देती है कि नारेबाजी करना सेडिशन में नहीं आएगा, नारेबाजी से सेडिशन के चार्जेस नहीं लगेंगे। तो जो मैंने आपको बताया डिसअफेक्शन वाली बात है वो काफ़ी एम्बिगुअस था और धीरे धीरे उसकी एक प्रॉपर डेफिनेशन बनती जा रही है केस बाय केस बेसिस पे। इसके बाद हम करें, करें बात लॉ कमीशन के क्या व्यू पॉइंट्स हैं, क्या राय है उनकी सेडिशन को लेके। तो 39 रिपोर्ट जो 1968 में आई थी, उन्होंने कहा कि हमें इस पर्टिकुलर लॉ को रखना चाहिए। उसके बाद फोर्टी सेकेंड जो रिपोर्ट आती है 1971 में, उसमें भी इस तरीके की बात करी जाती है और इसका जो एक्सपेंशन करने की बात करी जाती है, इसका जो पैनल है, इसका जो स्कोप है उसको बढ़ाने की बात करी जाती है कि लेजिस्लेचर, जुडिशरी, इन सब पे इसको स्कोप को बढ़ा दिया जाए। 2018 में कहा जाता है लॉ कमीशन के द्वारा कि अब हमें सोचना चाहिए सेक्शन 124 को रीअपील करने का। इसके साथ में आप देखेंगे तो एक और बात यह भी कही जाती है लॉ कमीशन के द्वारा कि जो 124A है सेक्शन, इसको क्रिमिनलाइज एक्ट के तौर पे अगर कोई क्रिमिनल चार्जेस है, जैसे आप देखें पब्लिक ऑर्डर को डिस्टर्ब करने की बात करी जाए, वॉयलेंस अगर कोई इंसाइट कर रहा है, तोड़फोड़ है, इलीगल तरीके हैं, इलीगल मीन्स हैं, उस केस में इनके ऊपर सेडिशन का चार्ज लगना चाहिए। ये चीज़ लॉ कमीशन कहता है।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.